हमारी एपल लोच अरे किदर है है अब हैलो ब्रैंड्स वेलकम टू रविट टेकनीकल्थ दोस्त आज हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं एपल की वाच सिरीज 9 एपल वाच सिरीज 9 45 mm gps वर्चन वाली वाच जो है उसका आज हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं तो दोस्त बहुत सारे वीडियो देखे होगे अन्बोक्सिंगे लेकिन यह वीडियो स्पेशल है क्यों क्योंकि मैंने फ्लिप काट पर अपनी पुरानी वाच पुरानी स्मार्ट वाच एक्स्चेंज किया है और वह भी खराब मतलब नॉट वर्किंग जो स्मार्ट वाच थी जो वर् एक्सचेंज किया है फ्लिपकाट पर और आप बिलीफ नहीं करोगे 2300 रूपीज मिल गए है दोस्तों मुझे इसके लिए यह वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है मैं आपको पूरे डिटेल में जान करी दूंगा उसके लिए आपको क्या करना है कैसे करना है तो इसके पहले आम हमारी वाच के अन्बॉक्सिंग करेंगे तो वाच के अन्बॉक्सिंग अल्रडी हो चुकी है क्यों क्योंकि हमने फ्लिपकाट से पर्चेस किया था तो उसके लिए वो ओपन बॉक्स डिलेवरी थी तो ओपन बॉक्स डिलेवरी होने के कारण फ्लिपकाट वाला जो delivery person आता है वो ही हमें open box मतलब पूरा box open करके बताता है ये ये सब चीज़े अच्छी है कोई damage वगरा नहीं है इसके अंदर product है कुछ भी missing नहीं है दोस्तों तो उसका जो वीडियो है जहाँ पर delivery person ने unbox किया था वो वीडियो में आपको डाल दिता हूँ पाल कोई झाता है अध Windowsad ONE कि आपको पाल दे 그렇पको प्रॉड़ची पाला है वोड़ बन्स हाँ प्रत्य बोस्त विवस्ति काड़ा लगते ना? बोस्ति काड़ा लगते ना? अब निए असस्करतास तो अन्बोक्सिंग वगेरे एक तो इवाली हाफ्ना में प्रोडक्त देख डखला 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 पर यहाँ पर आप देख सकते कि वह डिलेवरी पर्सन ने देखियागा तो इसे वाच अन्बोक्स किये और मेरी पुरानी वाच का भी उन्होंने अपडेट करके वह रिप्लेस किया है तो पूरा डिटेल वीडियो आपने यह जो वीडियो देखा क्विक अन्बोक्सिंग ता डिलेवरी पर्सन का तो थोड़ा हम डिटेल में फिर से एक बार दिखा रिफर्विश होता तो उपर आता एपल वाच और यहां पर आता रिफर्विश बोलके तो यह निव है तो अभी अन्बोक्सिंग अल्रडी हो चुका है इसके सब पार्ट्स मैंने बाहर निकाल के रखे और यहां पर दिखिएगा इसके अंदर आमें स्ट्रैप देखने को म कहुं हो गया उसके बाद यह वाच का डिपपा वाच के डिपए में क्या मिलता है यह हमारी एक प्ल निकाल के रखा आई हे यह पर देखिएगा यह हमारी एपल वाच सिरीज 9 आपको देखेगा थोड़ा समय आपको close look दे देता हूँ एक बार इसको watch का पुरा एक बार close look आपको दे देता हूँ अल्रेडी मैंने connect कर चुका हूँ तो आपको watch का एक बार close look दे देता हूँ यह देखेगा यह देखो यह देखो यह back side से और यह आपको front side से भी एक बार look दे देता हूँ यह देखेगा यह हमारी watch और आप वही देख रहे होगे यह already मैंने connect कर दी है दोस्तों तो यह unboxing वीडियो नहीं है मतलब unboxing टाइप वी वीडियो लेकिन यह पूरा यह watch है तो यह 45 mm वाली watch है दोस्तों तो यह 45 mm ओके एक मिनिट उसका मैं थोड़ा अंजूम कर देता हूँ कि यह जो वाच है दोस्तों यह 45 mm वाली GPS वर्जन वाच है इसकी जो प्राइजिंग वगेरा मुझे क्या पढ़ी है यह भी मैं आप डिस डिटेल में बोलो ना डिसकस करने वाले एक्षेंज कैसे क्या कितना बैंक डिसकाउंट मिला क्या हर एक चीज हम डिटेल में स्पोर्टी लूप स्ट्रैप वाच और दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या मिला है हमें बॉक्स के अंदर एक किये चार्ज चार्जिंग अभी जो चार्जिंग अडप्टर वाव यह केबल वोगेरा बहुत ही बढ़िया है आज लाइक नॉर्मल जैसा रहता है वैसा नह मारा मैगनेट का चार्जर है यह वाच के लिए यह वाला दोस्तों यह देखेगा अगर हम इसको इसके उपर एसा वाच रखेंगे तो बाकी तो कुछ नहीं है थोड़ा फार पड़ाई पड़ाई वगरे का मिल जाता है यह कुछ इंपर्टन नहीं है तो यह वाच का प्रा को इसको धिकरतशनें निटां के दिकतल ही सिंपल है रहता है उपर वाले संसे मां इसा इसको इसल की करना है एक तो आपको और दूसरा वाला कुछ भी नहीं सिर्फ ऐसा करके ऐसा करती ना को और अनलॉक करने के लिए पीछे बटन रहता है वह बटन दबाके यह करना पड़ता है तो अभी मैं इसको हाथ ने आपको पाइन के दिखाता हूँ यहाँ पर देखिएगा यह देकिए मेरे हाथ में वाच है कैसे लग आप देख सकते यह देखेगा अभी पास वर्ड मांग हो ऑंप होने के लिए तो यह वाच है पूरा लुक टीकर यह तो इसका अभी प्राइजिंग डिसकस करते तो दोस्तों प्राइजिंग कैसे हुआ कि जैसा मैंने एक्स्चेंज के आप प्लिपकाट पर की बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों यह हर एक उप्शन पर देखने को नहीं मिलता मतलब सिरीज़ 9 के हर एक मॉडल पर देखने को नहीं मिलता लेकिन चाहएं पर प्लिपकाट पर जाओगे वहाँ पर एक्षेंज में ल प्राइजिंग कितना मिला मेरे को तो जो मैंने क्रिडिट कार्ड उस करके पूरा प्रहु पूरा प्राइजिंग जो भी जितने सारे प्राइजिंग है वो सब मिल जूल के मेरे को मिली है थर्टी वन थाउजन एट हंड्रेड और नाइन्टी एट रूपीज में जीपियस वर्जन एपल वाट सीरीज 945 mm तो यह जो टील है मुझे बहुत अच्छी लगी दोस्तों इसके नीचे मैंने इनिकॉन में भी जाके देखा है एमेजॉन पर हर जगह पे जाक को यूज किया है तो मुझे अभी तो फिलाल बहुती है अच्छा एक्सप्रियंस है अगर आप आइफोन यूजर है तो कोई भी एंड्रोइड की स्मार्टपॉन की वाश मत लीजेगा क्योंकि वह इतनी कॉंपेटिबल नहीं रहती है आप एपल की कोई भी आइवाश ले स दो वाश नहीं लेते अलीट हर एक चीज नहीं लगता की फिल नहीं आता हो तो इसके लिए जब आपको एक लूप में होना चाहिए रहता है कि आप आइपवन लेनों या ए एक चीज एपल की लिने की ट्राइउ करो कितने बढ़ या किटनी बढ़िया कर देता है अबना तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों यह यूज़ करके मैं आपको यूज़ बढ़िया लग रहा है अभी चुछ चीज़े घिमिक चीज़े करें हैं जैसे कि यह वाला फीचर जैसे कि कोई चीज है हाथ में लिए साइलेंट करने वोलती है अगर मैं दो आज़से पूल नौह है तो इसा ताइम बोलती नाइन फिफ्टी त्री पीम ऐसा टाइम बोलती है तो बहुत सारी फीचर से जो कि अगर मैं साइट रहला और और फिर तीन बार वाइबरेट होगी, मतलब 9 बचकर 53 मिनट हो गए, मेरे को बताएगी वाइबरेशन से, मैंने जब साइलेंट किया तब, मतलब आवाज नहीं देगी, यह भी अच्छा फीचर है दोस्तों, अच्छा बहुत सारे फीचर से, हर एक फीचर एक्स्प्लोर करें आटा, ओर बाइबरेशन से, घाटा और बाइबरेशन नहीं.